नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। रुकिए और रुक करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को एक लाइक अवश्य करें तथा कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि आपके शहर में कोई समस्या है क्या, और साथ ही आप बिहार के किस जिले से हैं ये भी बताएं। बिहार सरकार का बड़ा एक्शन, पचासी पुलिस अफसर बर्खास्त, आईपीएस अधिकारी समेत कई सीनियर अफसरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। काम में लापरवाही बरतने को लेकर सरकार की ओर से बिहार पुलिस में तैनात कई पुलिस अफसरों के खिलाफ सरकार ने कड़ा एक्शन लिया है। पुलिस मुख्यालय की ओर से जानकारी दी गई है कि काम में लापरवाही बरतने और शराबबंदी कानून को सही तरीके से अपने क्षेत्र में लागू नहीं करा पाने को लेकर कई अफसरों को बर्खास्त किया गया है। बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक इस साल नवंबर महीने तक कुल छह सौ चौवालीस पुलिस पदाधिकारियों के खिलाफ कड़ा एक्शन लिया गया, जिसमें पचासी पुलिस वाले बर्खास्त हुए हैं, जबकि अभी भी कई पुलिसकर्मियों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई चल रही है। बिहार पुलिस मुख्यालय ने जानकारी दी है कि बिहार में अड़तीस राजपत्रित पुलिस अधिकारियों के विरुद्ध विभागीय कार्रवाई संचालित है। इनमें दो आईपीएस अफसरों को बृहद सजा दी गई है, जबकि चार आईपीएस अफसरों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई फिलहाल चल रही है। इतना ही नहीं, बिहार पुलिस सेवा के सात अधिकारियों को सजा दी गई है, जबकि अभी भी 25 बड़े पुलिस अफसरों के विरुद्ध विभागीय कार्रवाई चल रही है, यानी अभी जांच चल रही है। ओवरलोडिंग के खिलाफ परिवहन विभाग की कार्रवाई, अब तक दो करोड़ पाँच लाख रुपए का वसूला गया जुर्माना। परिवहन विभाग द्वारा तीसरे दिन भी राज्य भर में ओवरलोडेड ट्रक और अन्य ओवरलोडेड वाहनों पर कार्रवाई के लिए विशेष सघन जांच अभियान चलाया गया। सभी जिलों में चलाए गए अभियान के दौरान तीन दिनों में अब तक कुल 514 व्यावसायिक वाहनों को ओवरलोडेड तथा अन्य नियमों के उल्लंघन किए जाने पर कार्रवाई करते हुए जुर्माना लगाया गया है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि बालू लदे एवं अन्य ओवरलोडेड वाहनों की जांच में अब तक तीन सौ सड़सठ वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई की गई है। वहीं ओवरलोडेड 124 वाहनों के परमिट रद्द करने की अनुशंसा संबंधित जांच पदाधिकारियों के द्वारा की गई है। परिवहन सचिव ने बताया कि ओवरलोडिंग वाहनों का परिचालन किया जाना सड़क सुरक्षा नियम एवं मोटर वाहन अधिनियमों का उल्लंघन है। ओवरलोडिंग के विरुद्ध लगातार एक सप्ताह तक सघन जांच अभियान चलाया जाएगा। कृषि कानून के खिलाफ विपक्षी दलों का प्रदर्शन, केंद्र सरकार के खिलाफ खूब लगाए नारे। केंद्र सरकार के कृषि कानून के खिलाफ दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन के समर्थन में बीते बुधवार को वाम दलों और विपक्षी पार्टियों ने राज्यव्यापी प्रतिरोध दिवस मनाया। पहले से निर्धारित कार्यक्रम के तहत हर जिले में विशाल धरना प्रदर्शन और प्रतिरोध मार्च का आयोजन किया गया। प्रदर्शन के बाद नेताओं ने पीएम मोदी का पुतला दहन भी किया। इस दौरान केंद्र सरकार के खिलाफ नारे भी लगाए गए। वक्ताओं ने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार गरीब, किसान और मजदूरी विरोध सरकार है। केंद्र सरकार के अविलंब किसानों से सम्मानजनक वार्ता कर समस्या का समाधान निकालना चाहिए या फिर कृषि कानून को वापस लेना चाहिए।
गंगा नदी पर बनेगा एक और पुल, घट जाएगी कई जिलों के बीच की दूरी। बिहार के लोगों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। गंगा नदी पर एक और पुल का निर्माण होने जा रहा है। पुल बन जाने से बेगूसराय, lakhisarai, munger, भागलपुर और samastipur से patna आने जाने वाले लोगों को काफ़ी सहूलियत होगी। बता दें कि बेगूसराय के मटिहानी सामो के बीच बनने वाला यह पुल बिहार में गंगा पर बनने वाला पंद्रहवां पुल होगा। केंद्र सरकार के निर्देश पर theme engineering services private limited को पुल निर्माण का जिम्मा सौंपा गया है। बताया जा रहा है कि गंगा नदी पर बनने वाला यह पुल एन एच थर्टी वन और एन एच एट्टी को जोड़ेगा। पुल के बन जाने से बिहार को झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा आने जाने के लिए एक नया रास्ता उपलब्ध हो जाएगा। इस तरह से तीनों राज्य की दूरी छिहत्तर किलोमीटर कम हो जाएगी। patna एम्स में कोरोना वैक्सीन परीक्षण का तीसरा चरण आज से शुरू। आप भी ऐसे बन सकते हैं वॉलंटियर। patna एम्स में अब कोरोना वैक्सीन परीक्षण का तीसरा चरण आज यानी गुरुवार से शुरू हो जाएगा। इसके लिए कोई भी वॉलंटियर बन सकता है। इस बारे में डॉक्टर सीएम ने बताया कि दो चरणों में नब्बे वॉलंटियर पर वैक्सीन का परीक्षण किया जा चुका है, लेकिन अच्छी बात यह है कि अब तक किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं पाया गया है, जिसके बाद आईसीएमआर ने तीसरे चरण के परीक्षण की अनुमति दे दी है। तीसरे चरण में एक हज़ार वॉलंटियर पर वैक्सीन का परीक्षण करने का लक्ष्य है। पहला डोज से दूसरे डोज का अंतराल 28 दिन का होगा। इसके लिए 18 साल से 55 साल तक के लोगों का परीक्षण किया जाएगा। इसके लिए 0.5 एमएल दवा दी जाएगी। यदि आप भी कोरोना वॉलंटियर बनने के इच्छुक हैं तो एम्स patna में नंबर जारी किया गया है, इस पर कॉल करते आप वॉलंटियर बन सकते हैं। मोबाइल नंबर चौरानवे इकहत्तर चालीस अट्ठासी बत्तीस मोबाइल नंबर पर कॉल करते वैक्सीन परीक्षण का हिस्सा बने। बिहार में कोरोना को लेकर बड़ा फैसला, प्राइवेट लैब में भी सस्ता होगा आरटीपीसीआर टेस्ट। दिल्ली गुजरात के बाद अब बिहार में कोरोना को लेकर बड़ा फैसला लिया गया है। अब बिहार के निजी लैब में भी अन्य राज्यों की तरह कोरोना महामारी की आरटीपीसीआर टेस्ट आठ सौ रुपये में होगी। इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रमुख स्वास्थ्य सचिव ने मंगलवार को आदेश जारी कर दिया है। इसमें लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। नए आदेश के अनुसार अब निजी लैब में कोरोना जांच के लिए आठ सौ रुपये चार्ज देने होंगे। अगर आप घर में सैंपल देना चाहते हैं तो इसके लिए तीन सौ अतिरिक्त देना होगा। वहीं एंटीजन किट से जांच के लिए अढ़ाई सौ रुपये देने होंगे। स्वास्थ्य विभाग ने बिहार में कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रसार को देखते हुए यह कदम उठाया है। बता दें कि सरकार ने पहले यह दर पंद्रह सौ रुपये तय करने की अनुमति दी थी। अन्य राज्यों में निर्धारित शुल्क से कमी को देखते हुए अब बिहार में भी इसे कम किया गया है।
सुशील मोदी बोले, टुकड़े टुकड़े गैंग ने किसान आंदोलन को हाईजैक किया। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा कि दिल्ली के किसान आंदोलन में जिस तरह के नारे लगे और जिस तरह से इसे शाहीन बाग मॉडल पर चलाया जा रहा है, उससे साफ है कि किसानों के बीच टुकड़े टुकड़े गैंग और सीएए विरोधी ताकतों ने इसे हाईजैक करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। देश के 90 फीसदी किसानों को भरोसा है कि जिस प्रधानमंत्री ने उन्हें स्वास्थ्य हेल्थ कार्ड और नीम लेपित यूरिया से लेकर किसान सम्मान योजना तक के लाभ दिए, वे कभी किसानों का अहित नहीं करेंगे। उन्होंने प्रदेश कार्यालय में विधानमंडल दल की बैठक में कहा कि विपक्ष का असत्य पराजित होगा। तीन नए कृषि कानून न मंडी व्यवस्था के खिलाफ है, न फसलों पर मिलने वाले न्यूनतम समर्थन मूल्य से इसका कोई लेना देना है। लेकिन कांग्रेस ने अपने शासन वाले पंजाब में पूरी ताकत झोंक कर किसानों के एक वर्ग में यह डर पैदा किया है कि मंडियां खत्म हो जाएंगी और एमएसपी बंद हो जाएगा। दूसरे की जगह फिजिकल टेस्ट देने आए पंद्रह अभ्यर्थी गिरफ्तार, फोटो मिलान और बायोमेट्रिक से पकड़ाई चोरी। बिहार राज्य परिवहन विभाग के चलंत दस्ता सिपाही पद पर बहाली के लिए patna में फिजिकल टेस्ट चल रहा है। बुधवार को फिजिकल टेस्ट के दौरान बड़े फर्जीवाड़े का खुलासा हुआ। इसमें पंद्रह अभ्यर्थियों को एक साथ गिरफ्तार किया गया। यह कार्रवाई गर्दनीबाग थाने में पुलिस ने की। ये सभी दूसरे के नाम पर फिजिकल टेस्ट देने आए थे। टेस्ट के दौरान कागजात, फोटो और बायोमेट्रिक के जरिए उंगलियों के निशान मिलाए गए तो ये फेल हो गए। इनकी चोरी पकड़ी गई। इन सभी के खिलाफ विभाग के अवर सेवा चयन परिषद अधिकारी दिनेश कुमार के बयान पर गर्दनीबाग थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई है। इसके बाद पुलिस ने सभी को गिरफ्तार किया। फर्जीवाड़े में गिरफ्तार किए गए अभ्यर्थियों में कुशदेव पासवान, ललित कुमार, धनराज सिंह, ज्योतिष कुमार, गुड्डू कुमार, मोनू कुमार, नीरज कुमार, रामधारी राय, जितेंद्र कुमार, हंटूस कुमार, धर्मपाल, मनीष कुमार, मोनू कुमार और जितेंद्र कुमार यादव शामिल हैं। ये सभी rohtas, munger, khagaria, भागलपुर, lakhisarai, nalanda, patna, अरवल, madhubani जिले के रहने वाले हैं। अब बिहार में दूसरे गुरु पर मूवी, सुपर थर्टी के बाद अब मैं भी गुरु रहमान आएगी, आयुष्मान या रणवीर निभाएंगे रोल, बिहार में भी शूटिंग। आनंद कुमार पर बनी फिल्म सुपर थर्टी के बाद अब बिहार के एक और गुरु की कहानी फिल्मी पर्दे पर आएगी। patna में सिविल सर्विसेज की तैयारी कराने वाले गुरु रहमान पर मैं भी गुरु रहमान फिल्म बन रही है। फिल्म को लेकर गुरु रहमान काफ़ी उत्साहित हैं। उन्होंने बताया कि अगले साल यह फिल्म आ जाएगी। गुरु रहमान ने अपनी आने वाली फिल्म के बारे में बताया कि इस फिल्म की पटकथा माधव सक्सेना ने लिखी है। फिल्म का स्क्रिप्ट दो भागों में बटा है। फर्स्ट हाफ में दर्शकों को जहां संघर्ष और प्रेम की झलक दिखेगी, वहीं सेकेंड हाफ में गरीब बच्चों को प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए तैयार करने के सपने को मूर्त रूप देने की जद्दोजहद दिखेगी। उन्होंने बताया कि फिल्म में गुरु रहमान का किरदार आयुष्मान खुराना, रणवीर सिंह, शाहिद कपूर या विक्की कौशल में से कोई एक निभाएंगे। इक्यासी करोड़ के बजट से इस फिल्म का निर्माण हो रहा है।
अब बात करते हैं सबसे अंतिम खबर की, तो बिहार में मिले कोरोना के 680 नए मरीज, 24 घंटे में चार की मौत। बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताज़ा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के मुताबिक बिहार में 680 लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख छत्तीस हज़ार सात सौ अठहत्तर हो गई है। बिहार में फिलहाल छः हज़ार एक सौ चौवालीस कोरोना के एक्टिव मरीज हैं। राजधानी patna में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। राजधानी patna में एक बार फिर से सबसे ज़्यादा 133 नए मामले सामने आए हैं। बुधवार को जारी ताज़ा अपडेट के मुताबिक बिहार के विभिन्न जिलों से 680 नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना मरीजों का आंकड़ा दो लाख छत्तीस हज़ार सात सौ अठहत्तर हो गया है। बीते दिन मंगलवार को जारी नियमित अपडेट के मुताबिक पिछले 24 घंटे के भीतर चार व्यक्ति की मौत हुई। इसके साथ ही राज्य में कोरोना से मरने वालों का आंकड़ा बारह सौ अड़सठ हो गया है। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।